Hello everyone, welcome to my channel let's study and आज हम देखेंगे Juhi Pandey versus state of UP का केस। ये अभी बिल्कुल रिसेंटली ये केस आया है और ये इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इसमें जजमेंट दिया है। इसके फैक्ट्स ऐसे हैं कि जो पिटिशनर है वो एक गर्ल है और वो यूनिवर्सिटी और स्टेट लेवल प्लेयर है, वो क्रिकेटर है और उसको जब उसने LLB में एडमिशन लिया था तो उसको sports quota पे का बेनिफिट मिला था LLB में एडमिशन के लिए। पर अब उसकी LLB कंप्लीट हो गई, उसने 2020 में वो एग्ज़ाम्स पास कर लिए हैं और अब जब वो LL.M में एडमिशन लेने के लिए जाती हैं तो उनको sports quota का बेनिफिट नहीं मिलता। तो इस केस में जो कोर्ट है उन्होंने ये बोला कि ये जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उन्हें ऐसे ब्राइट स्पोर्ट्स पर्सन को बेनिफिट देना चाहिए sports quota का इवन इन पोस्ट ग्रेजुएशन। तो उन्होंने एक डायरेक्शन देके इस रिट पिटीशन को डिस्पोज ऑफ किया। उन्होंने Deen Dayal Upadhyay Gorakhpur University के Registrar को ये डायरेक्शन दिया कि ज़्यादा सपोर्ट देने के लिए स्पोर्ट्स पर्सन को जो यूनिवर्सिटी है वो एक इंटरे एक डिसीजन ले स्पोर्ट्स पर्सनस के इंटरेस्ट में जाकर और उन्हें इवन LL.M course के लिए या पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्सेज़ के लिए भी sports quota में एडमिशन दे, उनको बेनिफिट दे sports quota का। तो ये तो इनका डिसीजन है, पर इन्होंने इस इसके इस जो ऑर्डर ये लिखा गया है उसमें क्या-क्या बातें करी गई हैं वो देख लेते हैं। इसमें कोर्ट ने बोला कि प्रेजेंटली इंडिया में सब खुश हैं कि बहुत सारे स्पोर्ट्स पर्सनस टोक्यो ओलंपिक 2020 जो अभी रिसेंटली हेल्ड हुआ है उसके अंदर विक्ट्री विक्ट्री लेकर आए हैं, जीत कर आए हैं और बहुत एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस उन्होंने दिया है, जिसकी वजह से जो हमारा वर्ल्ड रैंकिंग है वो भी इम्प्रूव हुई है और अभी बहुत लास्ट फोर डिकेट्स में सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस इसको माना जा सकता है इंडिया को। One gold, two silver, four bronze. तो इवन उन्होंने ये बोला कि हमें ज़रूरत है कि ऐसे स्पोर्ट्स पर्सनस को हम आगे बढ़ाएं, इनको हम सपोर्ट करें। तो यूनियन ऑफ इंडिया ने खेलो इंडिया प्रोग्राम भी इनिशिएट किया है ताकि जो स्पोर्ट्स कल्चर है इंडिया का वो रिवाइव हो सके और एक स्ट्रॉन्ग फ्रेमवर्क मिल सके स्पोर्ट जो लोग स्पोर्ट्स खेलते हैं उन प्लेयर्स को, और हम इंडिया को एक अलग लेवल पे लेके जाएं स्पोर्ट्स की फील्ड में। तो यही सब इस केस में बोला गया। Thank you, take care.